जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र। स्वागत है आपका फिर से एक बार हमारे विशेष कार्यक्रम समस्या एक समाधान अनेक। जी हाँ, समस्या एक समाधान अनेक।
समस्या एक, समाधान अनेक।
मैं Dr. Pradeep Jain, भक्तामर स्तोत्र के माध्यम से आपकी समस्याओं का निराकरण निरंतर कर रहे हैं।
मैं डॉक्टर Priya Jain.
मैं अनंत वर्ल्ड परिवार की तरफ से पारस चैनल के माध्यम से आप सभी का विशेष स्वागत और हार्दिक अभिनंदन करता हूं। हमारे ये विशेष कार्यक्रम भक्तामर स्तोत्र की 48 काव्य की श्रृंखला में आज भक्तामर का 14वें काव्य के बारे में हम चर्चा और विस्तार से बातें करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं कुछ कहना चाहता हूँ। बहुत सारे हमारे भाई बहनों के फ़ोन कॉल्स आते हैं, मैसेज आ रहे हैं, ईमेल्स आ रही हैं, जो इस भक्तामर काव्य को पढ़ना और समझना चाहते हैं। हम वैसे तो हम आपको बेसिक जानकारी यहाँ इसके बारे में यहाँ उपलब्ध करा ही रहे हैं, लेकिन अधिकतर भाई बहन इसकी हीलिंग पावर को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और भक्तामर में और आगे बढ़ना चाहते हैं। तो मैं उन सभी लोगों का हृदय से स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और उनकी इस सुंदर सी भावना का बहुत बहुत अभिवादन करता हूँ कि जिन्होंने भक्तामर स्तोत्र से जुड़ने का, इसके माध्यम से हीलिंग करने का और जन जन को स्वस्थ करने का, अपने परिवार को स्वस्थ करने का जो मन में ये भाव आपके अंदर जागा, इस भाव को मैं दिल से, हृदय की गहराइयों से प्रणाम करता हूँ। वैसे तो हमने अपनी वेबसाइट पर, अपने यूट्यूब चैनल पर भक्तामर से जुड़ी हुई हर जानकारी डाउनलोड अपलोड कर रखी है। आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको विस्तार से मिल जाएगी। लेकिन कहते हैं बिना गुरु के ज्ञान ज्ञान कहाँ, तो कुछ भी चीज़ सीखना चाहते हैं तो एक गाइडर की ज़रूरत होती है हमें, तो वो हम गाइड आपके बन सकते हैं। आप हमसे संपर्क करें भक्तामर हीलिंग के बारे में जानकारी के लिए। हम भक्तामर हीलिंग को रेकी हीलिंग के साथ जोड़कर, न्यूमेरिक कोड के साथ जोड़कर, कुछ नंबर्स होते हैं, जैसे भक्तामर की शक्ति के बारे में आप सभी जानते हैं कि इसके शब्दों, श्लोकों के उच्चारण से जीवन की विविध समस्याएं, और मैं तो ये कहूँगा कि जीवन की सभी समस्याएं का निराकरण इस भक्तामर स्तोत्र के माध्यम से हो जाता है। तो कुछ नंबर्स भी हैं, कुछ न्यूमेरिक कोड्स जिनको हम बोलते हैं, जिनको अपनी रिस्ट पर लिखा जाता है और उस नंबर से हमारी बहुत सारी बीमारियां, व्याधियां ठीक हो जाती हैं और बहुत तेज़ी से काम करते हैं ये नंबर्स। हम न्यूमेरिक कोड्स, भक्तामर हीलिंग और रेकी हीलिंग तीनों को एक साथ यूज करते हैं, तीनों का एक साथ प्रयोग करते हैं। इन तीनों को जब उपयोग में लाए जाए तो हमारे जीवन में अद्भुत सुख, शांति, समृद्धि, व्याधियों से मुक्ति, पुराने पुराने असाध्य रोगों से मुक्ति हमें सहज ही मिल जाती है।
जिसका हम छः दिन का हर महीने कोर्स कराते हैं। ये कोर्स हर महीने की लगभग 25 तारीख से लेकर 30 तारीख के बीच में कराया जाता है, लेकिन कभी-कभी बैच बड़ा होने के कारण हम महीने में दो बार भी कर लेते हैं। तो आप अगर हमारे इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, रेकी हीलिंग और भक्तामर हीलिंग को जानना और समझना चाहते हैं, तो नीचे जो नंबर आ रहा है इस पर व्हाट्सअप करें। इस कोर्स की पूरी जानकारी आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। आप हमारी वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ भी कोर्स की पूरी जानकारी कि कब से अगला कोर्स कब और कब से हो, चालू है, वो भी जानकारी करा दी जाएगी, उपलब्ध करा दी जाएगी। सबसे अच्छी बात इस कोर्स की यह है कि आप घर बैठे ही सब कुछ सीख सकते हैं ऑनलाइन जूम के माध्यम से। आपको कहीं भी नहीं आना, आपको समय वेस्ट नहीं करना, आपको ट्रेवल्स में या अपना पैसा नहीं खर्च करना, आपको कहीं जाना भी नहीं है। आप घर पर कंफर्टेबली रहते हुए इन सारी हीलिंग साइंस को सीख सकते हैं और अपने परिवार का, अपने समाज का, अपने रिश्तेदारों का, जो दूर कहीं बैठे भी हैं, अपने मित्र, उन सब का उपचार सहज भी कर सकते हैं। सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि हम जो सामने जो व्यक्ति होता है उसका उपचार तो सहज ही कर लेते हैं, लेकिन डिस्टेंस में दूरस्थ उपचार कैसे किया जाए। हम अपने छः दिन के कोर्स कार्यशाला में, छः दिन के इस कोर्स में वो सारी बातें सिखाई जाती हैं। अपने आभा मंडल को कैसे हील किया जाए, अपने चक्रों को कैसे हील किया जाए, अपने आभा मंडल को कैसे बढ़ाया जाए, अपना उपचार कैसे किया जाए, दूसरों का उपचार कैसे किया जाए, दूसरों के संपर्क स्थापित कैसे किए जाए, जो छः दिन में आपको शायद कहीं भी सीखने को नहीं मिलेगा, वो भी ऑनलाइन और घर बैठे। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो इस कोर्स से जरूर जुड़ें। आज हम बात करते हैं भक्तामर के चौदह नंबर काव्य के बारे में।
तो पहले हम चौदह नंबर काव्य का उच्चारण करते हैं। आप सब लोग भी मेरे साथ चौदह नंबर गाथा भक्तामर की एक साथ बोलेंगे, उच्चारण करेंगे। संपूर्ण मंडल शशांक कला कलाप शुभ्रा गुणास त्रिभुवनन तव लंघयन्ति। ये संशितास त्रिजगदीश्वर नाथमेकम् कस्तान् निवारयति संचर तो यथेष्टम्। संपूर्ण दंती सा है, संपूर्ण पा पर बड़े उ की मात्रा है तो पा को लंबा लेंगे। संपूर्ण मंडल, संपूर्ण मंडल शशांक, तालव्य श है, शक्कर की तरह बोलना है। शशांक कला कलाप शुभ्रा शुभ्रा गुणास शुभ्रा गुणास त्रिभुवनन त्रिभुवनन। बिंदी के बाद क्या है? त वर्ग है, तो बिंदी का उच्चारण क्या होगा? न। त्रिभुवनन शुभ्रा गुणास त्रिभुवनन तव लंघयन्ति। छोटी ई की मात्रा है त पर, तो लंबा नहीं लेंगे। लंघयन्ति। ये संशितास ये संशितास, तालव्य श है, ये संशितास त्रिजगदीश्वर नाथ मेकम। बिंदी के बाद कोई भी अक्षर नहीं है, थर्ड लाइन फिनिश हो रही है, इसलिए बिंदी का उच्चारण क्या होगा? म। नाथ मेकम। कस्तान निवारयति कस्तान निवारयति संचरतो यथेष्टम। शाह है यथेष्टम, मूर्धन्य शाह, यथेष्टम। संपूर्ण मंडल शशांक कला कलाप शुभ्रा गुणास त्रिभुवनं तव लंघयन्ति। ये संशितास त्रिजगदीश्वर नाथमेकं कस्तान् निवारयति संचर तो यथेष्टम। संपूर्ण, संपूर्ण मीन्स पूर्ण, कंप्लीट हो चुका है जो पूर्ण। संपूर्ण मंडल शशांक, मंडल शशांक मीन्स चंद्रबिंब, चंद्रमा का बिंब। कला कलाप, कला समूह के, बहुत सारे समूह हैं कला के। शुभ्रा मीन्स स्वच्छ, मीन्स उज्जवल। त्रिभुवनन मीन्स तीन लोक के। तव मीन्स आपके। लंघयंती लांघ रहे हैं। ये मीन्स जो। संशितास मीन्स आश्रित हैं। त्रिजगदीश्वर तीन जगत के स्वामी, तीनों लोकों के नाथ। नाथ मेकम मीन्स नाथम मीन्स स्वामी को और एकम मीन्स एक मुख्य। कस्तान निवारयति मीन्स कौन, कह मीन्स कौन, तान मीन्स उन्हें, निवारयति मीन्स रोकता है। कस्तान निवारयति मीन्स कह मीन्स कौन, तान मीन्स उन्हें, निवारयति मीन्स रोकता है। संचरतो मीन्स चलते हुए, घूमते हुए।
यथेष्टम, यथेष्टम मीन्स यथा मीन्स अपनी, इष्टम मीन्स इच्छा के अनुसार, इच्छा अनुसार।
तो इसका भावार्थ समझते हैं। इस काव्य के माध्यम से मानतुंग स्वामी अपने आराध्य ऋषभ देव प्रभु की स्तुति करते हुए क्या कह रहे हैं। हे तीन जगत के ईश्वर, पूर्णिमा के चंद्रमा की कलाओं के समूह के समान उज्जवल गुण तीन लोक में जिनके व्याप्त रहे हैं, जिन गुणों ने विश्व के एकमात्र स्थिरता का आश्रय ले लिया है, उन्हें स्वतंत्रता पूर्वक भ्रमण करने से कौन रोक सकता है? कोई नहीं। कि संसार में अगर कोई तीन लोक का नाथ है तो हे स्वामी सिर्फ आप ही हो। ये बात अगर हम समझें तो बड़ी अतिशयोक्ति लगती है कि क्या कोई व्यक्ति तीन लोक का नाथ हो सकता है? कैसे हो सकता है? कोई राष्ट्रपति होता है, कोई प्रधानमंत्री होता है तो वो भी एक राष्ट्र का होता है, एक देश का होता है। कोई मुख्यमंत्री होता है तो एक राज्य का होता है। क्या संसार में कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिला जो तीनों लोगों का नाथ हो सकता है? हाँ, हो सकता है। कैसे हो सकता है? यही तो इस काव्य के माध्यम से जानना है। अनेकांत की भाषा को हमें समझना पड़ेगा। जो राष्ट्रपति बनता है, जो प्रधानमंत्री बनता है, जो मुख्यमंत्री बनता है, वो किसी को जीत कर बनता है। उस ला-, उस पर्टिकुलर एरिया के लोगों को जीतता है, उस देश के लोगों को जीतता है, उनका विश्वास जीतता है, विश्वास मत प्राप्त करता है, तब वो जीतता है, कुछ पाता है, तब वो मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति बन सकता है। लेकिन हमारे ये तीन लोग के नाथ ऐसे हैं जिन्होंने सब कुछ छोड़ दिया, एक किंचन धर्म को पालन करता है, जो, जो सब कुछ छोड़ देता है, जो अपने पास कुछ भी नहीं रखता, जिन्होंने अपनी आत्मा पर, जिन्होंने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त की है, वही तो तीन लोक का नाथ है। जब तक कुछ भी पाने की चाह होगी, जब तक किसी को भी जीतने की चाह होगी, जब तक किसी पर भी शासन करने की चाह होगी, तब तक हम या कोई भी सिकुड़े हुए रहेंगे। जब सबको स्वतंत्र करने का रास्ता हम प्रशस्त कर देते हैं, सबको मोक्ष मार्ग का मार्ग प्रशस्त कर देते हैं, सबको जो मेरे अंदर है वो सबके अंदर हो, ऐसा भाव जो बना लेता है। जिसने सब कुछ छोड़ दिया, बोले राजा मैंने सब कुछ त्याग कर दिया, मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस ये पेड़ की छाया है। जो ऐसी अकिंचन की भावना के साथ प्रभु के चरणों में समर्पित हो जाते हैं, प्रभु के चरणों में अपने आप को सर्वस्व न्यौछावर कर देते हैं, वो संसार सागर से पार होने का रास्ता खोल लेते हैं। ऐसी अद्भुत भक्ति मानतुंग स्वामी इस काव्य के माध्यम से ऋषभदेव प्रभु की कर रहे हैं कि जो सब कुछ छोड़ देता है वो सब कुछ पा जाता है, वो तीनों लोक का नाथ हो जाता है, वो तीन लोक का ईश्वर हो जाता है। तो मेरे प्रभु आदिनाथ ने सबको त्याग दिया है, सब कुछ छोड़ दिया है, एकिंचन धर्म का पालन किया है, तो वो ही तीन लोक का नाथ है। सापेक्षता के अनुसार देखें तो वही तीन लोक का अधिपति है। हम इसको दूसरी भाषा में भी समझ सकते हैं, जो शरीर के ममत्व का विसर्जन कर देता है कि ये मेरा है, ये मेरा है, ये शर्ट मेरी है, ये घड़ी मेरी है, ये घर मेरा है, ये परिवार मेरा है। जो ममत्व का विसर्जन कर देता है वो सब कुछ पा लेता है। ऐसी भक्ति अगर बंदी गृह में भी मानतुंग स्वामी कर रहे हैं तो निश्चित ही इसका परिणमन, इसकी शक्ति अद्भुत होगी। तो इसका काव्य से हम क्या पा सकते हैं, डॉक्टर प्रिया जी आपको बताएंगे।
भक्तामर स्तोत्र का जो चौदह नंबर गाथा है, ये आज सबसे ज़्यादा लोकप्रिय हो रही है और सबसे ज़्यादा लोग इसको यूज़ कर रहे हैं। आयुर्वेद के हिसाब से तीन तरह के दोष बताए गए हैं, वात, पित्त और कफ। यदि किसी की लाइफ में भी वात रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि स्लीपिंग डिसऑर्डर, रात को नींद नहीं आती है सही से, चैपिंग स्किन, स्किन बहुत ढलक गई है, स्किन ने अपनी बहुत ज़्यादा स्किन ने अपना टेक्सचर चेंज कर लिया है, तो भी वात रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं। एग्जाइटी बहुत ज़्यादा रहती है किसी को, तो भी उसको वात रिलेटेड प्रॉब्लम्स चल रही हैं। यदि किसी को बहुत ज़्यादा नर्वसनेस होती है, बहुत ज़्यादा थिंकिंग, ओवर थिंकिंग जो लोग करते हैं, तो उनको भी वात रिलेटेड प्रॉब्लम्स है। वात क्या है? एयर एंड वाटर एलिमेंट हमारी बॉडी के अंदर जो है इनबैलेंस हो गया है, तब हमें वात रिलेटेड प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ में एंटर कर जाती हैं। तो यदि किसी की भी लाइफ में इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं तो वो इस श्लोक का पठन पाठन करे तो उसको बहुत लाभ होगा। और एक, एक और उपाय बताना चाहूँगी कि वास्तु के हिसाब से भी जो आज मॉडर्न साइंस है, भक्तामर स्तोत्र का ये चौदहवां नंबर जो काव्य है, इसका जो यंत्र है आप अपने घर के नॉर्थ वेस्ट में लगाएं, अपने घर के ऑफिस के नॉर्थ वेस्ट में लगाइए, तो जितनी भी आपको वात रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आपकी लाइफ में, एयर और वाटर जो है इनबैलेंस है आपकी लाइफ में, वो बैलेंस होने लगेगा।
क्योंकि जो नॉर्थ वेस्ट जोन है वो चंद्रमा की जोन मानी जाती है। चंद्रमा पानी का प्रतिनिधित्व करता है और नॉर्थ वेस्ट जोन एयर की जोन भी है। अगर ये जोन हमारी डिस्टर्ब हो, कहीं भारी निर्माण बना कर दिया गया हो, कोई अन्य वास्तु दोष हो, तो इस जोन के प्रभाव, दुष्प्रभाव इतने आते हैं कि शरीर वात व्याधि से पीड़ित हो जाता है और शरीर में जो बीमारियां चलती हैं वो लंबे समय तक टिकी रहती हैं। तो हमें नॉर्थ वेस्ट जोन को ठीक करने के लिए इस काव्य का यंत्र हम अपने घर की नॉर्थ वेस्ट जोन में स्थापित करना चाहिए, जिससे वात व्याधि तो दूर होगी ही, वास्तु से रिलेटेड जितने भी दोष हैं वो भी हमारे दूर होते चले जाएंगे। आज एलोपैथी तो कुछ सालों से ही प्रचलन में आई है, लेकिन प्राचीन काल से आयुर्वेद हमारे जीवन का अभिन्न अंग रहा। वायु आयुर्वेद में वात व्याधि, वात, पित्त और कफ, इन तीन व्याधियों की विशेष रूप से व्याख्या की गई है। अगर ये तीन व्याधियां हमारे जीवन से निकल जाएं, हमारा वात, पित्त और कफ अगर हमारा बैलेंस हो जाए तो हमें कोई भी रोग नहीं हो सकता। हमारी आयु बहुत लंबी हो सकती है, हम दीर्घायु हो सकते हैं, हम सुखी और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। इसके साथ साथ आपको अपने आहार को भी संतुलित करना होगा। ऐसा तो नहीं कि हम गलत आहार ले रहे हों, गलत खान पान कर रहे हों, अपनी दिनचर्या को बिगाड़ रहे हों, तो हम काव्य का पाठ करें तो शायद इसका फल हमें देर से मिलेगा। हम अपनी दिनचर्या को संतुलित करें, हम खूब सारा पानी पिएं, प्रकृति के साथ जुड़ें, प्रकृति का आदर करें, सत्कार करें, अपने परिवार में अपने माता पिता, अपने गुरुजनों का सम्मान करें, बहन बेटियों से संबंध अच्छे रखें, तो निश्चित ही हमारी नॉर्थ वेस्ट जोन भी अच्छी होगी, वास्तु से रिलेटेड दोष भी दूर होंगे और शरीर से ये वात व्याधि जो अनेक रोगों का कारण बनती है, एक वात व्याधि के कारण शरीर जर्जर हो जाता है और एक वात व्याधि कम से कम 200 से ऊपर बीमारियों को आमंत्रित कर देती है। इस वात व्याधि के कारण नींद नहीं आना सबसे बड़ी समस्या हो जाती है, गैस बनती है पेट में और सारा शरीर का सिस्टम गड़बड़ हो जाता है। जो बड़े-बड़े डॉक्टर्स जो काम नहीं कर सकते, जो बड़ी-बड़ी दवाइयाँ, बड़ी-बड़ी औषधियाँ से जो आपके शरीर में काम नहीं कर सकती, एक ही महामंत्र ये भक्तामर का चौदहवें नंबर गाथा, ये चौदहवें नंबर काव्य है, आपकी उस व्याध व्याधि को क्षण भर में दूर कर देगा। लेकिन जरूरत है आपकी श्रद्धा, आपकी भक्ति, आपके विश्वास की। ऐसे ही अन्य जानकारियों के लिए इस काव्य से संबंधित और विस्तार से शब्द, अर्थ, व्याख्या और इसके बारे में अन्य जानकारी के लिए आप हमारी YouTube channel Bhaktamar Mantra healing पर विजिट कर सकते हैं। इसके ऑडियो, इसका वीडियो, इसके रिद्धि मंत्र, इसका प्रोसेस, जाप की विधि, हिंदी और इंग्लिश में कार्ड्स, सब कुछ हमारी वेबसाइट W W dot Bhaktamar Mantra healing पर उपलब्ध हैं। आप वहाँ भी विजिट करें और अन्य किसी जानकारी के लिए नीचे वाले नंबर पर जो स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आप सभी ने ध्यान से सुना, आपको बहुत बहुत साधुवाद। सादर जय जिनेंद्र, जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र।